नमस्कार सभी को और आपको आज बेक्ग्राउंड थोड़ा अलग लग रहा होगा थोड़ा चेंज लग रहा होगा तो देखिए यह मेरा न्यू वर्किंग एरिया है और अपसे मैं अपने सारे काम यही करने वाला हूं तो वीडियो भी मैं यहीं पर बनाऊंगा तो आज हम बात करने वाले हैं एक कॉंट्रोवर्सी बड़ी चल रही है है ना और मुझे पता आपको पता ही होगा और वह कॉंट्रोवर्सी यह है कि संदेश पाजी ने जो एटी के मुहन बागान वर्सेज केरला ब्लास्टरस का मैच हुआ था उसमें कुछ शब्द बोल दिये ठीक ह और मीडिया मेनेजर इतना क्या बोलेंगे कि उसने वही चीज को सोसल मीडिया पर डाल दिया मतलब थोड़ा सोचनत था कि इसको डालने से कुछ हो ना जाए अब डाल दिया तो डाल दिया गल्दी कर दी तो उस बात को खीच लिया गया बहुत लंबा उस बात में संदेश पाजी के इतना जो किया है संधिस पाजी नहीं है उतना जोबी नहीं थीर तो उस कमेंट से उनकी पूरी जो है ना हमका जो चिरेक्टर मैं उस लाइन से 識मने लग गए है पूरी जो भी उनके फैंस भी कह सकते जह नी Dennis के जीजे मैंने देखी तो मैं एक बात बोलना चाहूंगा कि मतलब एस प्लेयर मैं एक चीज बोलना चाहूंगा जो अकसर आपने भी देख्यों कि अगर आप फुटबॉल खेलते होंगे तो आपको भी चीज पता है मतलब जो दिख रहा है वो एक्चिल में है नहीं अब एक मैं नॉर्मल सी बात बोलता हूं कि अब जैसे मैं खेल रहा हूं या आप खेल रहा हूं सब्सक्राइब किसी ने सौट थोड़ा सा वीक सौट है उतना दम से सौट नहीं लिया ठीक है गोल पैसा पुचुक से चली कि कीपर ने सेव कर ली तो ऐसा निकल जाता है ना कि क्या लड साली बीख्डब मैं अपनी मा के जतनी करता हूं क्या इसका मतलब यह विरुकुल नहीं लेकिन रिट निकल जाता है इसका मतलब यह ने कि वह इच्छी में वैसा है कि वह डिसरिस्पेक करता है क्योंकि अगर ऐसा होता तो वो इंसान आज तक आपने संदेश पाजी का ऐसी कौनसी कॉंट्रोवर्सियल चीज सुनिये बताइए, जो इस तरीके से होगी, क्योंकि आप देखिए आप जैसे आप बॉलिवूट के जो कुछ है ना कॉंट्रोवर्सियल चीजों में इन्वाल संदेश पाजी एसे इंसान नहीं है अगर उनकी आप परसनल लाइफ उनकी अगर आप किस से सुनते होंगे किसी के थ्रू तो आपको पता चलेगा कि वह तो बहुत अच्छे इंसान है यह मैं कोई मखन लगाने के लिए नहीं बोल रहा हूं यह जितना मुझे पता संदेश इस पाजी कि परसनल लाइफ के बारे में मैं उसके उनुसार आपको बता रहा हूं है nा? कि ऊच्छे इनसान है, जितना मैंने सुना है, जिन्हों ने उनके साथ खेला है, जो क्रेक्टर उनका मुझे बताया गया, मुझे तो बहुत अच्छा क्रेक्टर बताया गया, ठीक ह मतला मैं तो personally नहीं मिला तो आप बूल सकते कि जब आपने खुद नहीं मिला तो आप ऐसाद कैसे कह सकते देखिये जो उनके साथ खेल एक होता ना ground में जो खेलते साथ में उनको उनका असल character पता चल जातां तो क्योंगि वहां पे असल जो भावना है वो वेक्त हो जाती है और एक और बात देखिए एक प्लेयर है वो खेल रहा है और बहुत महनद से खेल रहा है और वो फ्रस्टेर्ट हो जाता है तो कुछ भी मुझ से निकल जाता है अगर मान लीजे हर स्पोर्ट्स में माइक लगा दिया जाये प्लेयर्स के पास फिर तब उनकी खट रिस्पेक्ट ही नि करें करेंगे क्योंकि सबसे जफे जफ गंदे शबदom स्वाड़े जितने गुंडे भी नहीं बोलते उससे जज्यम्दा गंदे शबदombon tum वो जायब चलाई की बात कर लेया है अगर एपिर कैसा भी खिला लिग और वो निकालने का जरिया वही है, तो ये फ्रस्टेशन में कहीं कहीं बात थी, इसके ओपर उनको सेमफुल, सेक्सिस्ट, पता नहीं, बहुत सारे सब्दों का उनको विलकुल बार किया गया है, तो मैं चाहूंगा कि जो ऐसा सोच रहे कि संदेश और संदेश पाजी ने आप इस चीज को एक प्लेयर की भावना से देखिए, ठीक है, और यहां पर कहीं, मतला, गल्स भी उनको सेक्सिस्ट बोल रही है, तो मैं बात बोलना चाहूंगा, अब इतना ही, अगर संदेश पाजी की उतनी एक, मतला, वह तो मैं फालतु बात बोलूँगा, क्योंकि वह तो सीरियस बात ही नहीं, अगर उनने सीरियस ली कहीं माईक पर ऐसा बोला होता कि हाँ, यह ऐसा, तो फिर तो हम मान सकते तहरा है, संदेश पाजी तो आप गलत बोल रहे हैं, लेकिन फ्रस्टेशन में जो चीज कही गई है, तो इसमें कहीं, मैंने देखा ट्वीट्स पग तो किन गालियों का यूज किया जाता है, आपने देखा होगा रोड पे, कॉलेज में, स्कूल में, किन गालियों का यूज होता है, वहाँ पे तो फिर सेमफल वो भी है, जब खुदी, है ना, वो भी सेमफल है, तो अब यह बात आप बोल सकते कि, संदेश पाजी एक इंट मीडिया को समझने चाहिए, जो भी ATK मोहनबगान का मीडिया मेनेजर है, उसको यह चीज समझना चाहिए, कि प्लेयर्स की कौनसी बातों को पब्लिक लिए दिखाना है, एक एजेंट्स वगरा जो होते हैं, यह प्लेयर्स की इसी बातों का धिहान रखते होंगी, पब्लिक इमेज, पब्लिक रिलेशन, यह सब चीजें का वर्क करते हैं, तो यही तो दीद देखते हैं, अब यहाँ पर एक मीडिया मेनेजर की छोटी सी 10 सेकंड की गलती, 10 सेकंड की स्टोरी, तो ऐसे जो प्लेयर्स एड्रेसिंग रूम में आप ग्राउन में कहें, या मस्ती में क कुछ भी कहते हैं, कुछ भी, अगर कोई महाँ पर कैमेरा चुपा दे माइक चुपा देना, तो सोचेंगे कि नहीं मैं इसको तो भगवान मानता था, तो वो फेरा फेरी का डालोग हैं, तो वैसा हो जाएगा, तो मैं समझता हूं कि एक तो ग्राउफ द फील्ड बातों को पुब्लिक के सामने दिखाने नहीं चाहिए, कुछ भी, क्योंकि फ्रस्टेशन में प्लेयर सवाइक सी बात है, गलत बात है, कुछ भी जो दिमाग में जो भी आजाए बोल देता है, और जब खुश होता है तो भूट फिर अच्छे से बोलता है, हाना, सोच समझ कि, ऐसा ह कोई जान भूच के कही बात नहीं, यह निकल गई बात है, है ना, गुस्से में, फ्रस्टेशन में, गुस्सा भी नहीं बुलो में, फ्रस्टेशन, क्योंकि संदेश पाजी जीतना चाहते थे मैच को, और हर प्लेयर जीतना चाहता है, और फ्रस्टेशन में निकल जाती बा संदेश पाजी को उस वे में आप मत देखिए, वो एक बहुत अच्छी इंसान है, एक अच्छी मिमन बींग है, ठीक है, और यही कॉंट्रोवर्सी है तो इसके उपर आप क्या है न कि आप ट्वीट पर ट्वीट करते जाएंगे तो यह कॉंट्रोवर्सी और फेलती जाएग यही तो है बात, तो अब यही है, मैं यही गहना चाहूँँगा कि क्यों पल दो पल का गुस्सा दिखाना क्यों पल दो पल के नहीं आर्जगी करना है ना, संदेश पाजी तो इंडिया टीम में है, आप उनके लिए प्राउट फिल करेंगे जब गोल मारेंगे, तो यही तो गलती तो इंसान सी होती है ना, तो मैं यही कहना चाहूँगा, कि लास्ट में कि संदेश पाजी के उपर जो कॉंट्रिवर्सी चल रही है, इसको खतम होना चाहिए, ठीक है, और ज्यादा इस बात को ना आगे बढ़ा के उनके गेम को देखा जाए, कि वो कैसा पर कुछ की कुछ कमेंट कर रहे है, अब वो प्लेयर भी सोचे, अब भो खेले या इस पर ध्यान दे, उसने को यह से धोके से कुछ भी बोल दिया, लेकिन अब पब्लिक ने पूरा डाल दिया उनको पर भार, इससे पूरा असर गेम पर पढ़ता है, तो यह चीज होती है, तो कि अब प्रेसर डालना ना, क्योंकि आपका ट्वीट है, उससे कुछ ने होगा, उनको तो यह भी नहीं पता हूगा कि कोई मेरी रिकॉर्डिंग भी कर रहा है, इसको इंस्ताग्राम पर डालने वाला है, नहीं तो फो फिर बोलते भी नहीं, कि हांभी है, तो रिकॉर्टर कि अब आगे ना हो, तो बहुत अच्छी बात है, इंडियन फुट्बॉल के लिए अच्छी बात है, ना सुप संदेश पाजी केरला प्लास्टर अटी के महान बागा है, इंडियन फुट्बॉल के लिए अच्छी बात है, क्योंकि 80 के महान बागा ने सब सेकंडरी है, केर कोई ऐसा मुवमेंट तू बनेगा नहीं तो बस यही मैं कहना चाहता हूं और देखी इस टाइप की कुछ बात आ जाती तो हमको इस पारेम बात करना पड़ा है ठीक है और मैं चाहता हूं कि मैं हमेशा पॉजिटिव बाते करूं बहुत अच्छे चीजे के उपर बात करूं आप कुछ को पूछते हूं जितना आपको पता आप मुझे बताईए ऐसी तो अब दूसरे को ज्यादा से ज्यादा नौलेज दे पाएंगे और अपना जो जितना हम जानते उपसे और ज्यादा जान पाएंगे है नग बस यही तो है ऐसी तो बढ़ेगा फोटबोल तो बस इसी तरह भारती फुटबॉल को सपोट करते रही है बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जै हिन जै भारत